हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का sheetal uttarakhandi vlog में। अभी ये सुबह का टाइम है। आज मैं आपको बताऊंगी आलू बड़ी की सब्जी किस तरीके से बनाई जाती है। तो ये मैंने उबले हुए आलू ले लिए हैं जो मैंने उबाल के रखे हुए हैं, और जो ये बड़ियाँ हैं इन्हें भी मैंने इन्हें भी मैंने एक सीटी लगा दी थी, अच्छे से बॉयल कर रखे हैं मैंने आलू को, और ये बड़ियाँ दोनों को मैंने अच्छे से बॉयल कर रखा है। अब इनकी बनाते हैं सब्ज़ी। तो दोस्तों एक कढ़ाई ले ली है मैंने, सरसों का तेल डाल दिया था और थोड़ा सा मैंने जीरा डाला है। मैं इसमें प्याज नहीं डालूंगी, प्याज का इसमें अच्छा स्वाद नहीं आता है, तो मैं इसलिए इसमें प्याज नहीं डाल रही हूँ। अब मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी, आप भी अपने स्वाद के अनुसार दोस्तों नमक ऐड कर सकते हैं। और ये सूखी, एकदम सूखी सब्ज़ी बना के तैयार करूँगी मैं इसको। तो ये मैं थोड़ा सा ढक्कन लगा दूँगी टमाटर को गलाने के लिए। अभी मैं ढक्कन हटा रही हूँ दोस्तों। तो ये अभी आप देख सकते हो मेरे जो टमाटर हैं ये अच्छे से गल चुके हैं। मैं थोड़ा सा एक चम्मच से इन्हें थोड़ा सा मैश कर रही हूँ और तो अच्छे से ये मैश हो गए हैं दोस्तों। तो ये मेरे टमाटर जो हैं अच्छे से पक चुके हैं। तो मैं ऐसे ही घर के मसाले थोड़ा सा इसमें ऐड कर रही हूँ। तो ये मैंने अपने बेसिक मसाले डाल दिए हैं इसमें, और चम्मच से मैं इन मसालों को अच्छे से मिला दूँगी। इसमें पानी पानी नहीं डालूँगी मैं, क्योंकि मैं बच्चों के टिफ़िन के लिए ये सब्ज़ी बना रही हूँ। आप भी दोस्तों एक बार ऐसी सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एकदम आलू बड़ी की सूखी सब्ज़ी है ये। आलू बड़ी की एकदम सूखी सब्ज़ी मैं अभी आपको बता ही रही हूँ कि आलू बड़ी की सूखी सब्ज़ी बना रही हूँ मैं। तो ये मैंने मसाले को अच्छे से इसमें मिला दिया है। अच्छे से पानी नहीं डालेंगे हम, क्योंकि मैं तो टिफ़िन के लिए इसे बना रही हूँ, तो मैं पानी नहीं डालूँगी इसमें। अगर आप भी अपने लिए थोड़े रसेदार सब्ज़ी पसंद करते हैं तो इसी स्टेज पे इसमें पानी डाल लीजिएगा। मैं तो टिफ़िन के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैं इसे सूखी ही रख रही हूँ दोस्तों। तो ये अभी आप देख सकते हो मैंने इसमें कस्तूरी मेथी डाल दी है और थोड़ा सा हल्का सा एक ढक्कन लगा दूंगी मैं, और मेरी सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी दोस्तों। तो ये मैंने ढक्कन लगा दिया था और एक एक भाप निकालने के बाद मैंने ढक्कन हटा दिया है। अभी आप देख सकते हो मेरी सब्ज़ी अच्छे से बनके तैयार हो गई है दोस्तों। तो आप सभी को मेरी जो रेसिपी ब्लॉग है वो पसंद आ रहे हैं दोस्तों, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, और मेरे चैनल पे पहली बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। मिलूँगी आपसे एक न्यू ब्लॉग में और न्यू पहाड़ी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। और दोस्तों अभी आप देख सकते हो मेरी सब्जी का, आप देख सकते हो कलर किस तरीके से आया हुआ है। मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप भी बच्चों के टिफ़िन के लिए ज़रूर इस तरीके की सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा। बच्चों को ऐसी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पसंद आती है दोस्तों।